हेलो बच्चों, today we are going to start chapter 7। ये दादाजी chapter 7 है, इसमें ये भाषा अभ्यास का चैप्टर है, तो इसे हम कंप्लीट करते हैं। ठीक है, चलो शुरू करते हैं। क्वेश्चन 1, सही शब्द से वाक्य पूरे कीजिए। सही शब्द से वाक्य पूरे कीजिए। तो इसमें क्या है, पहला क्वेश्चन है कै, गांव के बीच से एक बहती थी, क्या बहती थी, नदी या नाला? क्या बहती थी? नदी। तो क्या लिखोगे आप? नदी बहती थी। ठीक है, तो क्या बहती थी वहाँ पर? नदी। कड़ाके की पड़ रही थी, गर्मी या सर्दी? क्योंकि उसने तो कोट पहन रखा था ना, तो कोट कब पहनते हैं? अ, सर्दियों में। तो क्या, क्या पड़ी हुई थी? सर्दी। ठीक है, अच्छा, उसके बाद में गए, दादाजी बच्चों को देखकर बहुत खुश हुए या नाराज़ हुए? बहुत खुश हुए। ठीक है, क्या हुए वो? बहुत खुश। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है क्वेश्चन 2 देखते हैं। दिए गए वाक्यों में मोटे काले, ठीक है, क्या है? मोटे काले। मोटे काले शब्दों को ध्यान, ध्यान से पढ़िए तथा उनके उल्टे अर्थ वाले शब्द का प्रयोग करते हुए वाक्यों को दोबारा लिखिए। ठीक है, देखिए लिखिए कैसे लिखते हैं, लिखी कैसे लिखेंगे, लिखी। ठीक है, ये हो गया लिखी, ए, ओके, लिखिए। क्लियर? तो शुरू करते हैं। के, वह हमारी तरह आलसी नहीं है, वह हमारी तरह मेहनती नहीं है। मतलब हमें उल्टे अर्थ लिखना है ना, हमें क्या लिखना है? उल्टे अर्थ लिखना है। किसका लिखना है? जो आपके ब्लैक कलर के जो काले मोटे शब्द हैं उनका। जैसे आलसी इसमें डार्क दे रखा है, तो वह हमारी तरह आलसी का क्या बन जाएगा? मेहनती। आलसी का क्या बन जाएगा? मेहनती। तो वह हमारी तरह आलसी नहीं है, वह हमारी तरह मेहनती नहीं है। ठीक है, उसके बाद में क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट है आपका ख, दादाजी को सर्दी लग गई। सर्दी का क्या बनेगा? गर्मी। तो दादाजी को गर्मी लग गई, तो इसका सर्दी का उल्टा क्या बन जाएगा? इसका विपरीत शब्द क्या होगा? गर्मी। क्लियर हो गया। इसके बाद में गए, सोनाली जल्दी जल्दी पहाड़ी की तरफ चल दी। तो सोनाली धीरे धीरे, जल्दी जल्दी का क्या हो जाएगा? धीरे धीरे। जल्दी जल्दी का हो जाएगा आपका धीरे धीरे। तो कैसे होगा ये आपका? जल्दी जल्दी का हो जाएगा आपका, यहाँ पे आपकी जल्दी जल्दी है तो जल्दी जल्दी का बनेगा आपका धीरे धीरे। ठीक है, समझ में आ गया। तो ये आपके उल्टे शब्द हैं। नेक्स्ट थर्ड, नीचे दिए गए शब्दों के लिंग बदलिए। लिंग बदलना है हमें, जैसे दादा का दादी बन जाएगा, ऊँट ऊँटनी, लेख लेखक लेखिका और पंडित पंडिताएं। तो कैसे लिखोगे? दादा दादी, ऊँट ऊँटनी। ठीक है, ऊ ए तो होता ऊँट, इसको क्या बोला जाता है? ऊँट, ठीक है। लेकिन जब हम चंद्र बिंदु लगा देंगे तो क्या बन जाएगा? ऊँट। क्या हो जाएगा? ऊँट, ठीक है। यही होता है अंतर ऊँट और ऊँट में। क्लियर? लेखक, लेखिका, पंडित, पंडिताइन, क्या है? पंडित, पंडिताइन। ओके, नीचे दिए गए, नेक्स्ट क्या है? नीचे दिए गए वाक्यों के बहुवचन रूप लिखना है, हमें बहुवचन में लिखना है, ठीक है। तो अखरोट, जैसे सोनाली ने अखरोट उठाया तो सोनाली ने अखरोट उठाए, है ना, उठाया, उठाए, ठीक है। तो उसने सिर्फ एक ही अखरोट उठाया, जब उठाए तो मतलब उसने एक से ज़्यादा अखरोट उठाए। समझ में आ गया। नेक्स्ट क्या कह रहा है? क्या पेड़ पर कबूतर बैठा, तो बैठा का क्या बनेगा? बैठे थे। क्या होगा? बैठे थे। पेड़ों पर, पेड़ पर, एक पेड़ पर, और पेड़ों मतलब एक से अधिक पेड़, पेड़ों पर कबूतर बैठे थे, ठीक है। ग क्या कह रहा है? झरना पहाड़ से गिरता है, तो क्या लिखोगे? झरने पहाड़ों से गिरते हैं, क्योंकि एक वचन वाला शब्द वाक्य है तो वो उसको हमने बहुवचन में बदल दिया। क्वेश्चन फिफ्थ क्या कह रहा है? दिए गए शब्दों से वाक्य बनाइए। तो खिलौने का क्या बनेगा? खिलौने का सुंदर सुंदर राइटिंग में कोशिश करती हूँ मैं, क्योंकि एक तो राइटिंग इसमें अच्छी नहीं हो पाती है, तो इसमें लिखते हैं हम हम्म खिलौने। मुझे खिलौने बहुत पसंद है, तो क्या लिखोगे? मुझे खिलौने बहुत पसंद हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने उसमें लिख सकते हो इस, इस तरीके से, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? आलसी। हमें आलसी नहीं होना चाहिए। क्या है? हमें आलसी नहीं बनना चाहिए, ठीक है। हमें आलसी नहीं बनना चाहिए, ओके। उसके बाद में, इसके बाद है शुक्रिया। हमें मदद मिलने पर शुक्रिया बोलना चाहिए। हमें मदद मिलने पर शुक्रिया कहना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से आपका हो गया ये। इसके बाद में दोस्त, हमें अच्छे बच्चों से दो, हमें अच्छे बच्चों को दोस्त बनाना चाहिए। हमें अच्छे बच्चों को दोस्त बनाना चाहिए, ठीक है। तो आपका ये क्या हो गया, पूरे कंप्लीट हो गए। तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं। दूसरा क्या दे रखा है, नंबर सिक्स। नंबर सिक्स पे क्या कह रहा है ये, सही शब्द चुनकर वाक्य पूरे करें। जैसे सोनाली, अब यहाँ पे को और के दे रखा है तो क्या आएगा इन दोनों में से, तो सोनाली को या सोनाली के ठंड लग रही तो सोनाली को ठंड लग रही थी, ओके। उसे दादाजी की चिंता हो रही थी, ये नहीं लिखेंगे उसे जब दादाजी की चिंता हो रही थी, तो क्या बोलेंगे, अखरोट के छिलके पड़े हुए थे, तो अखरोट से छिलके नहीं, अखरोट के छिलके, ठीक है। टै या आधा टै के शब्द से सब सीढ़ी पूरी करनी है, ठीक है। ये होता है आपका पूरा टै और ये होता है आपका हाफ टै, ठीक है, क्योंकि आप टै को इस तरीके से लिख नहीं सकते तो ये तो टै माना ही नहीं जाएगा, ठीक है। तो हाफ टै कैसे लिखते थे, जब नीचे हम हनंत लगा देते हैं, इसको हम हनंत बोलते हैं, ठीक है। चलो करते हैं इसको कंप्लीट। जैसे कि र आधा टै टू रट्टू, ठीक है, ल आधा टै टू लट्टू, ठीक है। इसके बाद में लटका, लटका आधा पूरा टै आ गया, मटका, क्योंकि सिर्फ टै ही लिखने आया ना आपको। इसके बाद में क्या दे रखा है आपको, ये मटका हो गया, उसके बाद में मटर और उसके बाद में मोटर, ठीक है। तो ये आपके क्या हो गए, पूरे कंप्लीट हो गए, ठीक है। ल ट का, ल आधा टै टू, ठीक है। तो टै वाले शब्द ही आपको लिखने हैं, ओके, ठीक है। समझ में आ गया? अगर ये आपको समझ में आ गया हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब चैनल का नाम है Good Nice चैनल, ठीक है। और मैंने आपको सारे सभी वीडियोस जो हैं क्लास थर्ड की, वो सभी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी हैं। आप एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिएगा, आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी क्लास थर्ड से रिलेटेड। Okay, thank you.